नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने चैनल Mathe Star में। तो आइए आज हम बात करते हैं कि हम अपनी ज़मीन का नक्शा किस प्रकार से देख सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे यूपी में हम अपना नक्शा किस प्रकार से देख सकते हैं। तो हम सिंपल से अपना ब्राउज़र खोलना है और ब्राउज़र में हमें सर्च करना है यूपी और bhu naksha, यूपी bhu naksha, ये आपको सर्च करना है। आप सीधा सा देखिए, हमें यूपी bhu naksha सर्च करना है। गूगल में जाकर के आपको यूपी bhu naksha सर्च कर लेना है। तो जैसे ही सर्च करेंगे तो सर्च में जो सबसे पहली वेबसाइट आती है UP bhu naksha dot G O V dot in, इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। तो जैसे ही हम इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा और यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट एक नक्शा दिखेगा। तो ये नक्शा सबसे पहले आता है। तो इस नक्शे को भी हम ओपन करके देखेंगे, इसमें भी नंबरिंग है, ठीक है, खेत बने हुए हैं, ये किसी गांव का नक्शा है। तो चलिए देखते हैं किस गांव का है। तो सिंपल सा हमें यहाँ पर देखिए तीन डॉट तीन लाइन बनी हुई है, इस तीन लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ से हमें अपना गांव वगैरह चुनना है। तो यहाँ पर तीन लाइन पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से जो है सबसे ऊपर उत्तर प्रदेश है, तो उत्तर प्रदेश तो रहने ही देना है क्योंकि हम उत्तर प्रदेश के बारे में जानकारी ले रहे हैं। उसके बाद यहाँ से जिला चेंज करना है, यहाँ से तहसील चेंज करना है और यहाँ से गांव चेंज करना है। तो जब आप अपना गांव चेंज, अपना गांव यहाँ पर डाल देंगे तो उसके बाद आपके गांव का नक्शा खुल करके आ जाएगा। तो आप देखिए जैसे हमें जिला अमरोहा लिखा हुआ है, तो मान के चलते इसमें से जैसे अमरोहा, अमेठी, अंबेडकर, अयोध्या, जो भी आपका जिला है आप सेलेक्ट कर लीजिए। मान के चलते हमारा जिला कोई भी इसमें से एक मान लो, मान के चलते हैं एटा है, तो हम एटा पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही एटा पर क्लिक करेंगे फिर इसमें जो है तहसील सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो आप देखिए अलीगंज, एटा और जलेसर तीन तहसील है, ठीक है। तो हमें अलीगंज इसमें चुना हुआ है तो हमें अलीगंज रहने देना है। उसके बाद इसमें से गांव सेलेक्ट करना है। तो इसमें से जितने गांव हैं उसमें से जो आपका गांव है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो ये तो मैं केवल एक डेमो दिखा रहा हूँ, आप अपना गांव सेलेक्ट कर लीजिए, अपना जिला सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए हमने ककोड़ा, जो ये ककोड़ा है ये गांव है, चलिए हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर एक ट्रायंगल टाइप का बना हुआ है, तो आपको इस पॉइंट पर क्लिक कर देना है, जिससे ये हट जाएगा। और हटने के बाद में ये आपका नक्शा गांव का आ गया। अब हम इसे क्या करेंगे, जूम करेंगे और देख, देखेंगे। जैसे हमें जूम कर लेंगे तो जूम करने के बाद में यहाँ पर जो है ये बड़े-बड़े खेत दिखने लगेंगे। अब हमें क्या करना है कि जो भी आपका खेत है वो आप देख लीजिए, या फिर कौन सा खेत किस किस व्यक्ति का है। जैसे हम मान के चलते हैं ये वाला खेत है। अब ये वाला खेत जो है ये है 205 नंबर। ये जो 205 नंबर है और हमें इसकी जानकारी लेनी है कि ये खेत किसका है, तो हमें क्या करना है, इस पर टच कर देना है। जब हम इस पर टच कर देंगे तो यहाँ पर देखिए ये पूरी की पूरी लिस्ट आ जाएगी। यहाँ पर पूरा जो खेत किस किस के नाम है आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले मिलेगा खाता नंबर, तो खाता नंबर चार सौ सत्तावन है और खसरा नंबर 205 है। यानी जब हम खतौनी निकलवाने जाएंगे तो हमारी खतौनी निकलेगी चार सौ सत्तावन नंबर की, और हमारा खसरा है वो है 205, यानी जो खेत का नंबर है वो कितना है, 205 नंबर है। और जो खेत का क्षेत्रफल है वो है जीरो दशमलव छः से अड़तालीस हेक्टेयर। ध्यान रखें जो यहाँ पर क्षेत्रफल लिखा होता है वो किस में लिखा होता है, हेक्टेयर में, ठीक है। ये बीघा और बिस्वा में नहीं होता है, ये केवल और केवल हेक्टेयर में होता है। इससे पहले एकड़ और डेसिमल में होता था, लेकिन आज की तारीख में ये हेक्टेयर में होता है। उसके बाद में यहाँ पर जो है यहाँ से शुरू होंगे, यहाँ से खातेदार के नाम शुरू होंगे, ठीक है। जैसे होशियार सिंह हैं, ठीक है, महिपाल सिंह हैं, शिवपाल सिंह हैं और शिशपाल सिंह हैं, ये चार लोगों के नाम हैं, ठीक है, चार लोगों के नाम है। और इसे हम ऊपर करेंगे तो यहाँ पर नीचे जो तुम्हारी खतौनी में जो भी आदेश होंगे वो सब आदेश यहाँ पर दर्ज होंगे। जैसे किसी ने अपनी ज़मीन किसी दूसरे को बैनामा कर दी है या किसी की वरासत हो चुकी है, जैसे कोई आदमी मृतक हो जाता है उसके बच्चों के नाम ज़मीन आ जाती है, तो वो सब आदेश यहाँ पर दर्ज होंगे। और यदि किसी ने अपनी ज़मीन बंधक कर दी है, लोन ले लिया है, तो वो सब आदेश यहाँ पर दर्ज होंगे। तो इस प्रकार से हम अपने खेत को यहाँ पर जो है देख सकते हैं। और उसमें जो भी आदेश है, जैसे हमने कोई ज़मीन खरीदी है या बेची है तो हमारा आदेश उसमें चढ़ा है कि नहीं चढ़ा है, तो वहाँ से जो है हमें ये मिल जाती है। और इसमें सबसे नीचे लिखा होगा मैप रिपोर्ट, यहाँ पर देखेंगे मैप रिपोर्ट। जब मैप रिपोर्ट पे आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का एक इंटरफेस खुलेगा। अब यहाँ पर ये सर्विस अभी जो है थोड़ी अनअवेलेबल है। यहाँ पर एक आ जाएगा download your plot naksha, अपने ज़मीन का जो प्लॉट का नक्शा है वो यहाँ से download कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल ये सर्विस अनअवेलेबल है। तो जब भविष्य में ये सर्विस अवेलेबल हो जाएगी तो आप देखिए यहाँ पर जो है, यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा download का, लेकिन यहाँ से अभी download नहीं हो रहा है। और यहाँ पर देखिए download करने के लिए ये आता है सिंगल प्लॉट और ऑल प्लॉट और सेम ओनर। कहने का तात्पर्य यह है कि हमने जैसे 205 नंबर का दायर किया, अब 205 हमारा एक ही खेत है या फिर और भी है, जैसे 205, 206, 207, मान के चलते हमारे तीन खेत हैं। तो यहाँ पर निचले वाले पे क्लिक कर देंगे इस पर, तो हमारे तीनों खेतों के नक्शे download हो जाएंगे। और इस पर ऊपर ही पे करेंगे तो केवल एक नक्शा download होगा। तो अब यहाँ पर download का ऑप्शन नहीं आ रहा है क्योंकि ये साइड में अभी कुछ एरर चल रहा है। जब ये सही हो जाएगा तो यहाँ पर जो है download का ऑप्शन आ जाएगा और download करने के बाद यहाँ से download का ऑप्शन होगा, वहाँ से हम download कर लेंगे तो हम अपने नक्शे को यहाँ से download कर सकते हैं। तो हमें ऑफिशियल चक ऑफिस के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो हम यहाँ से अपने जो नक्शा है उसको क्या कर लेंगे, download कर लेंगे। चलिए अब हमें यहाँ से कोई दूसरा खेत देखते हैं। जैसे हमें कोई दूसरा खेत देखना है, मान के चलते हैं ये लंबा लंबा खेत है, ये किसका खेत है, हम चल चेक करते हैं। तो अब यहाँ पर हम सिंपल सा क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद में यहाँ से देखिए ये हमें जो जिन जिन के नाम हैं वो सब नाम हमें यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे। देखिए पातीराम है, जोधाराम है, तालेवर है, ठीक है, राकेश है, उमाशंकर है, राजकुमार है, चंद्रवती है, ये सब नाम इसमें दिखाने दिख रहे हैं। देखिए बहुत सारे नाम हैं इस खेत में। तो इस प्रकार से हम हमारा खेत कौन सा है तो हमें यहाँ से दिखाई दे रहा है। और हमारे खेत के बगल में ये नंबर है, इस इधर ये है, इधर ये है और इधर ये है और यहाँ पर ये है। तो हम अपने खेत की चौधरी भी देख सकते हैं कि हमारे खेत के बगल बगल में किसका खेत है और हमारे खेत के बगल में जिन जिन के खेत हैं उन उन खेतों से उन खेतों में भी कोई आदेश है तो भी हम वहाँ से देख सकते हैं। और ये जो है हमारे खेत के बगल में ये पुराना रास्ता गया है, ये भी आप देख सकते हैं यहाँ से। जैसे ये रास्ता है तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद में देखिए यहाँ पर क्या है, ये लिख के आएगा, ये रास्ता नहीं है, ये लिखा हुआ है नाली ट्यूबवेल। तो ये ट्यूबवेल की नाली बनी हुई है। तो हम यहाँ से जो है हम अपने खेत के बारे में जो भी जानकारी होगी पूरी की पूरी डिटेल हमें यहाँ से मिल जाती है। खाता संख्या मिल जाती है, खसरा मिल जाती है, हमें चौधरी मिल जाती है, हमारा खेत किस टाइप का है, चौकोर है कि टेढ़ा मेढ़ा है, कहाँ से झुका हुआ है, वो सब हमें जानकारी यहाँ से मिल जाती है। तो ये था वीडियो उत्तर प्रदेश के लिए। आप उत्तर प्रदेश में अपनी ज़मीन कैसे देख पाते हैं, ये आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त हुआ। ये जानकारी आपको कैसी लगी वीडियो के माध्यम कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताएं। और कभी-कभी ये वेबसाइट काम नहीं करती है तो परेशान ना हो, आज काम नहीं करेगी तो कल करेगी, कल नहीं करेगी तो परसों करेगी, लेकिन काम ज़रूर करेगी। तो <clears throat> आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।